तो गाइस, जब मैं आपका कमेंट सेक्शन पढ़ रहा था तो मुझे बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि यहाँ पर प्ले स्टोर से हम Google Chrome को और Android system WebView को हम अपडेट नहीं कर पा रहे हैं, तो उसका रीज़न क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे फ़ोन में भी अपडेट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम इसे कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आपने इस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले आपको क्या करना होगा मैं बताता हूँ। तो पहले आपको अपडेट ऑल देना है। अपडेट ऑल देने के बाद यहाँ पर जो जो एप्लीकेशंस है वो सब अपडेट हो रहा है except Google Chrome and Android system web view. तो ये दोनों ऐप अपडेट नहीं हो रहा है, बाकी सब ऐप्स अपडेट हो रहा है। तो आप थोड़ा वेट करो, ये अपडेट ये एप्लीकेशन सब अपडेट होने दो, उसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसे कैसे अपडेट किया जाता है। तो यहाँ पर सब एप्लीकेशन अपडेट हो चुका है, सिर्फ Google Chrome और Android system web view update नहीं हुआ है। अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पर मुझे सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद एप्लीकेशन मैनेजर में जाना है। तो यहाँ पर मैं एप्लीकेशन में मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स, तो यहाँ पर क्रोम सर्च करना है। क्रोम सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर क्लियर डाटा दे के क्लियर डाटा करना है। उसके बाद बैक जाना है। उसके बाद Android system web view, Android, तो यहाँ पर Android system WebView आ गया, उसे भी आपको क्लियर डाटा करना है। उसके बाद आपको सर्च करना है प्ले स्टोर, तो यहाँ पर प्ले स्टोर सर्च करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर प्ले स्टोर आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लियर कैच नहीं करना है, क्लियर डाटा करना है। इससे आपका फ़ोन का अंदर जो एप्लीकेशन जो इंस्टॉल्ड है वो कुछ रिमूव नहीं होगा, आप यहाँ पर आराम से कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, बैकग्राउंड से सब एप्लीकेशन को रिमूव करना है। उसके बाद प्ले स्टोर में फिर से जाना है। फिर से जाने के बाद यहाँ पर अपडेट सेक्शन में जाना है। तो यहाँ पर फ़िलहाल तो अभी कुछ नहीं दिख रहा है, कुछ देर बाद आपको फिर से अपडेट चेक करना है। कुछ देर बाद आपको कुछ इस तरह दिखेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक साथ अपडेट करना है। तो यहाँ पर मैं अपडेट ऑल देता हूँ। तो यहाँ पर पेंडिंग शुरू हो गया है, डाउनलोड होना कुछ ही देर में शुरू हो जाएगा। मेरा यहाँ पर इंटरनेट थोड़ा स्लो है इसलिए यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है। तो यहाँ पर एक मिनट बाद अपडेट होना शुरू हो गया है। तो कुछ इस तरह आप अपडेट कर सकते हो आपके Google Chrome को और Android system view को। तो यहाँ पर ये मेथड आप ट्राई करके देखो, अगर ये ट्राई करके भी आपका Google Chrome और Android system web view update नहीं हो रहा है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो ये था एक छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।